फ्रेंड, जब कोई speaker जल जाता है तो आप देखे होंगे कि जब आप उसे रिपेयर करवाते हैं तो उसका जो पहले का क्वालिटी होता है उस तरह से आपको क्वालिटी नहीं मिल पाता है, उस speaker से लॉन्ग थ्रो नहीं मिलता है, यानी कि उस speaker से जो पंच है फ्रेंड वो गायब हो जाता है, मज़ा ही नहीं आता है उस speaker को बजाने में। इसका कारण ये होता है कि फ्रेंड जो voice coil आपने लगाया है या फिर किसी मिस्त्री ने लगाया है फ्रेंड, वो अच्छे ढंग से सेट नहीं हुआ है उस speaker के अंदर। फ्रेंड, कंपनी के द्वारा जो voice coil उसमें लगा होता है वो अच्छे ढंग से लगाया जाता है, यानी कि कितना तार उसका ऊपर रहना चाहिए, कितना अंदर मैग्नेट के अंदर रहना चाहिए, तो वो सब सब देख के लगाया जाता है फ्रेंड, ताकि अच्छे से अच्छे क्वालिटी उस speaker से हमें मिल सके। लेकिन हम लोग जब रिपेयर करते हैं तो हम लोग वैसा नहीं करते, हम लोग को कुछ ज्ञान ही नहीं रहता कि कितना तार इसके ऊपर रखना चाहिए, कितना अंदर जाना चाहिए, ये सब हमें कुछ पता ही नहीं होता है फ्रेंड। तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम लोग यही जानने वाले हैं कि कितने वाट के speaker में कितना जो voice coil का तार है वो ऊपर रखना चाहिए ताकि अच्छे से अच्छे क्वालिटी हमें speaker से मिल सके फ्रेंड। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिएगा। तो फ्रेंड चलिए बिना लेट किए हुए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड यहाँ हम सबसे पहले बात करते हैं 500 वाट तक speaker में, चाहे आपका speaker 12 इंच साइज में हो या 15 इंच साइज में हो, 200 वाट speaker हो, 300 वाट, 400 वाट या फिर 500 वाट। 500 वाट के ऊपर का नहीं मैं यहाँ बता रहा हूँ, सबसे पहले बात कर रहा हूँ 500 वाट तक speaker में। तो फ्रेंड 500 वाट तक speaker में जो आपको voice coil का जो तार रखना है वो रखना है आपको 6 से 8 तार आप गिन लें, फिर उसको ऊपर रखें, बाकी बात जितना भी voice coil का हिस्सा है उसको सब मैग्नेट के अंदर फिट कर दें फ्रेंड। फ्रेंड ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ये ओरिजिनल जब आप speaker लेते हैं तो इस प्रकार का कुछ उसमें फिट रहता है फ्रेंड। बाकी बात बात करें हम कि यदि आपका speaker 600 वाट से लेकर 1000 वाट तक हो फ्रेंड, 15 इंच साइज में 600 वाट से लेकर 1000 वाट तक हो, तो आप जो है उस speaker को यदि आप रिपेयर कर रहे हैं तो उसमें 5 से 6 तार को आप ऊपर रखें, बाकी बात सब मैग्नेट के अंदर फिट होना चाहिए फ्रेंड। अगला जो है फ्रेंड वो है 18 inch speaker के लिए। अगला जो पॉइंट है फ्रेंड वो है कि यदि आप bass speaker को रिपेयर कर रहे हैं, जैसे मान लीजिए आप किसी bass speaker को रिपेयर कर रहे हैं जिसका कि वाटेज 600 वाट से लेकर 1200 वाट तक के बीच में हो, कोई भी speaker हो, 600 वाट का हो, 800 वाट का हो या फिर 1000 वाट या फिर 1200 वाट, तो फ्रेंड इस इतने वाट तक के speaker में आपको जो उसका voice coil का तार रखना है वो 4 से 5 तार ही ऊपर रखना है, बाकी बात सब का सब मैग्नेट के अंदर फिट होना चाहिए फ्रेंड। तो फ्रेंड अब हम आगे बढ़ते हैं, तो आगे जो बढ़ते हैं फ्रेंड उसमें है कि 1200 वाट के ऊपर के जितने भी speaker हैं, जैसे मान लीजिए आपके पास 1500 वाट का बेस है, 1600 वाट का बेस है, 2000 वाट का है या फिर आपके पास 2500 वाट का बेस है, तो उसके लिए जो है फ्रेंड आपको 3 से 4 तार ही आपको voice coil का जो तार होता है उसे 3 से 4 तार ही ऊपर रखना है, बाकी बात सब जो है फ्रेंड मैग्नेट के अंदर फिट कर देना है, तो जाके आपको अच्छे से क्वालिटी उस speaker से मिलेगा फ्रेंड, यानी कि बेस वाइब्रेशन मिलेगा फ्रेंड।
आप लोग एक बार फिर से देख लें कि 500 वाट तक speaker में 6 से 8 तार ऊपर, 600 से लेकर 1000 वाट तक 15 inch speaker में 5 से 6 तार ऊपर, बाकी बात 600 से लेकर 1200 वाट तक बेस में 4 से 5 तार ऊपर और 1200 वाट से ऊपर के जितने भी speaker है फ्रेंड उसमें से आपको 3 से 4 तार ही ऊपर रखना है। फ्रेंड ये कुछ नियम था जो कि कंपनी जब voice coil को फिट करती है तो इस प्रकार से कुछ करती है। तो आप भी एक बार इस तरह का रिपेयर जरूर करें, इस प्रकार से फिट करके जरूर ट्राई करें और कैसा रिजल्ट रहा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं फ्रेंड। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी अगले नए वीडियो में।